टॉपिक हमारा है कंड़क्टर और इंसुलेटर तो पहले हम समझेंगे कंड़क्टर क्या होता है जिसमें इल्लिक्टिसिति हो ट्रांसफर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट्त और इंसुलेटर में होता है इसमें इसका क्या करेंगे भी ixperiement करके देखेंगे न तो कर रोप ले लिए तीक है फिरय द्याप्टर जर से सेगे होता है और जब दो Hayır इंदिविधियूच मेनने दों रोप भी ऐन स отвher हो गया। और किमार साफीन reduceक करना पहुत चोटेजिक अब कि प्समे ऐब कर चोण दिया सब्सक्राइब करने वाले हम यह मारे पास जो चाबी है इसमें एक वायर लो इस वायर को जोड़ देते हैं वायर को उने क्या किया इसमें जोड़ दिए अब हम चेक करेंगे यह हमारा कंड़क्टर है या इंसुलेटर मिन्स इसमें इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफर हो रही है एक स्थान से दूसरे स्थान थक कि नहीं तो आप पकड़िए कौन तर्मिल इसमें पॉजिटिव टर्मिनल सब्क करता हूं और में क्या करता हूं नहीं कि में छावी में इंत्र देख्टे रहें पॉस्टिव सब्सक्राइब मुabushma फंद तरवियर आपने इसवार को ट्वार को 預ंद तो इसमें क्या रहा है देखो पूरी ट्रांसपर हो रही मिन्स ही ह्ये मिन्स ही जुता ऑफि का जाれた है में सुलेटर ह मीन्स इसमें क्या रहा है अब सब समय दूसरा इस्पर में करते हैं ऩैसे मेरे प्रास यह क्या कै affiliated कि आई इसको चेक करते हैं यह इंसलैटर है कि कि आप मेरे क्या कि और नहीं से है अगर बल्ब जलता है तो हमारा यह क्या हो जाए यह कंडॉक्टर इस इसमें क्या हो रहा है यहां तक ट्रांसपर नहीं हो पा रही है वड़ी जो मेरे पास चाभी थी इसमें क्या था यहां से पूरे चाभी में पॉइंट को टच कराते हैं वायर को यहां यहां हर जगह कराने पर बल्ब क्या होता है जल रहा है तो हमने इस वीडियो में क्या समझ लिया और इस क्लास में क्या समझ लिया इंसुलेटर समझ लिया सेल और बैटरी समझ लिया थोड़ा हम समझ लेते हैं हमने क्स समझ लिया था है अगर आपको कोई घाल शुरुंण से बीडियों हम दोनों तृटे रहेंगे सीखते रहेंगे एकर दीजिए छो चनल को सुस्काइब कर दीजिए और कमेंट भी कर दीजिए और अच्छे वीडियो को हर दोस्तों के साथ जरूर सेयर करिएगा ओके थैंक यू समाच